Hello दोस्तों, compitition Mantra classes में आपका स्वागत है। जो लोग छत्तीसगढ़ पुलिस की तैयारी कर रहे हैं डीएफ की या तो फिर फॉरेस्ट गार्ड की भी कर रहे हैं, उन लोगों के लिए भी ये बहुत ही अच्छी खबर है कि लगभग 6000 पदों के लिए जो है वैकेंसी निकल के सामने आई है। और इसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो भराएगा दोस्तों बीस दस दो हज़ार तेईस से और अंतिम तिथि जो है तीस ग्यारह दो हज़ार तेईस तक रहेगी। तो पुनः वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा इसको, साथ में जो फिजिकल का डिटेल्स है वो भी अपलोड किया जाएगा, ठीक है। तो ये माजरा समझ में नहीं आई परीक्षा शुल्क वाला, क्योंकि छत्तीसगढ़ सरकार ने जो है सभी परीक्षाओं के लिए जो है परीक्षा शुल्क को माफ़ किया था, यानी कि एक रुपया नहीं लगने वाला था। लेकिन यहाँ पे सामान्य वर्ग और अन्य पिछड़ वर्ग के लिए दो सौ रुपये और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए एक सौ पच्चीस रुपये परीक्षा शुल्क भी रखा गया है। रिक्त पदों की संख्या की बात करें दोस्तों तो लगभग छः हज़ार के आसपास पद हैं, जिसमें रायपुर में पाँच सौ चौवन पद हैं, जीडी के आरक्षक चालक के चार पद हैं, ट्रेलर के एक पद हैं, बलौदाबाजार भाटापारा में आरक्षक जीडी के तिरानवे पद हैं, धमतरी में जीडी के एक सौ छः पद हैं। डिटेल्स में आप देख लीजिएगा, ठीक है। गरियाबंद में एक सौ अस्सी पद है जीडी के, मैं सिर्फ जीडी का ही बता रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा जो पोस्ट हैं आरक्षक चालक और ट्रेड मोची ट्रेड डीआर का भी पद है यहाँ पे, उसको देख लीजिएगा एक बार। महासमुंद में जीडी के छियासी पद हैं, पीटीएस माना रायपुर में दस पद हैं, रेल रायपुर में एक सौ आठ पद हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस पुलिस अकादमी चंदखुरी रायपुर में सत्रह पद हैं, एमटी पुल पुलिस मुख्यालय रायपुर में आरक्षक चालक के अड़तालीस पद हैं, दुर्ग में आरक्षक जीडी के तीन सौ इक्कीस पद हैं, बालोद में एक सौ पच्चीस पद हैं, बेमेतरा में एक सौ नौ पद हैं, राजनांदगांव में एक सौ तिरालीस पद हैं, कबीरधाम में एक सौ चौदह पद हैं जीडी के, मोहल्ला मानपुर अम्बागढ़ चौकी में दो सौ तेरह पद हैं, खैरागढ़ छुईखदान गंडई में बयासी पद हैं जीडी के, पीटीएस राजनांदगांव में चालक के तीन, ट्रेड मोची के दो, ट्रेड धोबी के दो, ट्रेड कुक के दस और ट्रेड इलेक्ट्रीशियन के तीन पद हैं। बिलासपुर में जीडी की एक सौ छियालीस पद है, आरक्षक चालक का उन्नीस पद है, ट्रेड कुक का एक पद है, ट्रेड नाइट ट्रेड टेलर का एक एक पद। मुंगेली में आरक्षक जीडी के एक सौ उनतालीस पद हैं, रायगढ़ में एक सौ पंद्रह पद हैं जीडी के, जांजगीर चांपा में तेईस पद हैं, सक्ती में पंचानवे पद हैं, कोरबा में एक सौ पचहत्तर पद हैं, गौरेला पेंड्रा मरवाही में उनतालीस पद हैं, सारंगढ़ बिलाईगढ़ में तीन सौ पाँच, जसपुर में एक सौ दो, सरगुजा में सेवेंटी नाइन है, कोरिया में बाईस है, बलरामपुर रामानुजगंज में दो सौ तिरपन पद है जीडी के, सूरजपुर में एक सौ इकतालीस है, मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर में आरक्षक जीडी के सौ पद, पीटीएस मेन पार्ट में जीडी के दस पद हैं और चालक के आठ पद हैं। बाकी इसका विवरण देख लीजिएगा, और भी बहुत सारे पद हैं यहाँ पे शामिल। बस्तर में जीडी के तीन सौ चौंतीस पद हैं, कोंडागांव में एक सौ तीन पद हैं, कांकेर में एक सौ पच्चीस पद हैं। यदि सबको टोटल करेंगे, चाहे कुक का हो, चालक, जीडी, प्लम्बर वगैरह का, खलासी का, तो सभी मिला करके लगभग छः हज़ार के पद के आसपास शामिल है यहाँ पे। दंतेवाड़ा में पचपन, नारायणपुर में चार सौ सत्तर, सुकमा में एक सौ अट्ठाईस, बीजापुर में तीन सौ सतहत्तर हैं। नोटिफिकेशन आने से पहले मैंने एक वीडियो भी बनाया था दोस्तों कि इंटरनली जो है जो रिक्त पद हैं उसकी जानकारी का मांगा गया है, जिसमें लगभग बिलासपुर में ही सिर्फ 500 से ज़्यादा पद हो रहे थे, उससे कुछ कम ही निकाला गया है, क्योंकि सभी पदों को नहीं भरा जाता है, कुछ न कुछ रिक्त जो है पद रहते ही हैं। वेतमान की बात करें दोस्तों तो 19,500 प्रति माह होगी। आयु सीमा जो है 1 जनवरी 2023 को मिनिमम 18 वर्ष और अधिकतम 28 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। एस सी, एस टी और ओबीसी कैटेगरी से हैं तो 5 साल का अतिरिक्त छूट आपको दिया जाएगा। मैक्सिमम एज जो है 33 साल तक वाले अप्लाई कर पाएंगे, जबकि जनरल कैटेगरी वाले 28 साल तक ही अप्लाई कर पाएंगे। शैक्षणिक अर्हता की बात करें दोस्तों तो 10वीं कक्षा अथवा हायर सेकेंडरी अथवा समकक्ष परीक्षा छत्तीसगढ़ प्रदेश राज्य स्थित विद्यालय महाविद्यालय से उत्तीर्ण होना चाहिए। केवल और केवल अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवार 8वीं कक्षा उत्तीर्ण होने पर भी पात्र होंगे। जो अनुसूचित जनजाति वाले हैं वो 8वीं कक्षा उत्तीर्ण होने पर भी पात्र होंगे, वो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बाकी कैटेगरी वाले 10वीं पास हैं तभी अप्लाई कर पाएंगे। साथ में नक्सल प्रभावित क्षेत्र में नक्सल पीड़ित परिवार तथा राहत शिविरों को निवासरत परिवार से संबंधित सभी श्रेणी के अभ्यर्थी जो 5वीं कक्षा उत्तीर्ण हो वो भी पात्र होंगे। चालक पद हेतु आपके पास लाइसेंस होना अनिवार्य है। शारीरिक अर्हता की बात करें दोस्तों तो सामान्य जाति जो जनरल कैटेगरी वाले हैं, अनुसूचित जाति तथा अन्य पिछड़ा वर्ग की जो हाइट है 168 सेंटीमीटर होनी चाहिए। चेस्ट जो है 81 सेंटीमीटर होना चाहिए और 5 सेंटीमीटर आपका चेस्ट का फुलाव होना चाहिए। जो महिला अभ्यर्थी हैं उसकी हाइट जो है एक सौ अंठावन सेंटीमीटर होनी चाहिए मिनिमम। अनुसूचित जनजाति वर्ग को छूट दिया गया है, इनकी जो हाइट है ऊंचाई एक सौ अंठावन सेंटीमीटर होना चाहिए मिनिमम। 76 सेंटीमीटर उसका जो चेस्ट का नाप है वो होना चाहिए। 5 सेंटीमीटर उसका फुलाव होना चाहिए, यानी कि 81 होना चाहिए फुलाने के बाद। और जो अभ्यर्थी हैं महिला अभ्यर्थी, उनकी ऊंचाई जो है अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए एक सौ अंठावन सेंटीमीटर ही है। बस्तर एवं सरगुजा संभाग जिला जशपुर सहित के अनुसूचित जनजाति वर्ग के अभ्यर्थी के लिए एक सौ तिरपन सेंटीमीटर की ऊंचाई जो है चल जाएगी। चेस्ट जो है 76 है और 5 सेंटीमीटर एक्सपांड होना चाहिए। महिला अभ्यर्थी के लिए जो बस्तर और सरगुजा संभाग वाले हैं उनकी हाइट जो है 153 सेंटीमीटर में एप्लीकेबल है। अभ्यर्थी को शारीरिक रूप से दिव्यांग, नौकनी, फ्लैट फुट नहीं होना चाहिए। उम्मीदवार को आंखों से संबंधित कोई रोग नहीं होना चाहिए। आंखों की दृष्टि बिना चश्मे के एक आंख से छः बटे नौ तथा दूसरी आंख से बिना चश्मे के छः बटे बारह से कम नहीं होना चाहिए। चयन प्रक्रिया की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे 5 इवेंट्स हैं, जैसे कि सीजीएसआई में था, ठीक है। इसका डिटेल्स जो पीडीएफ आएगी वेबसाइट पर तो और डिटेल्स में इसके बारे में जानकारी मिलेगी। शारीरिक दक्षता में लंबी कूद है, ऊंची कूद है, गोला फेंक है, 100 मीटर दौड़ और 800 मीटर दौड़ है। 100 अंक एवं लिखित परीक्षा, सामान्य ज्ञान, बुद्धि क्षमता, विश्लेषण क्षमता तथा अंक गणित के 100 अंक होंगे लिखित परीक्षा। अब यहाँ पे पहले फिजिकल लिया जाएगा, रिटन एग्जाम लिया जाएगा, इसके बारे में श्योर नहीं है दोस्तों, क्योंकि पिछले बार की कंडीशन अलग थी। जब बीजेपी की सत्ता में आई थी तो पहले फिजिकल जो है कंप्लीट कराया गया था, दौड़ाया गया था, सिर्फ दौड़ ही था। उसके बाद रिटन एग्जाम ले लिया गया था। फिर कांग्रेस की सत्ता आई तो फिर से उन्होंने फिजिकल प्रोसेस में बदलाव किया, जिसकी वजह से दोबारा फिजिकल लिया गया था। ये पांचों इवेंट्स वाला में भी पहले इसका फिजिकल ही लिया जाएगा, उसके बाद जो है लिखित परीक्षा में बुलाया जाएगा। ये तो आरक्षक जीडी की बात होगी, लेकिन विभिन्न ट्रेड में और निकली हुई है भर्ती, जिसके लिए टेस्ट जैसे चालक वगैरह के लिए हो गई तो उसके लिए ट्रेड टेस्ट होगा, जैसे कि ड्राइविंग टेस्ट वगैरह हो गया हर एक फील्ड में, तो उसमें भी 25 अंक हैं, उन लोगों का जो है 25 अंक और जुड़ेंगे। बाकी आरक्षक जीडी वालों के लिए जो है आपका फिजिकल होगा और रिटर्न एग्जाम ही होगा। ट्रेड टेस्ट उन लोगों के लिए है जो चालक वगैरह की पोस्ट में अप्लाई करेंगे। यहाँ पे बोनस अंक का भी प्रावधान है दोस्तों, जो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेलकूद में प्रवीणता एवं एनसीसी सी प्रमाण पत्र तथा एनएसएस का प्रमाण पत्र है तो उसको पाँच-पाँच अंक बोनस दिया जाएगा, अधिकतम 10 अंक ही दिया जाएगा। तो जो लोग नेशनल प्लेयर हैं, जो लोग नेशनल खेल चुके हैं, नेशनल सर्टिफिकेट है या एनसीसी सी सर्टिफिकेट है, तो उनको 5 अंक दिया जाएगा। ठीक है, सपोज यदि वो तीनों में भाग लिया हो तो भी मैक्सिमम उसको 10 अंक ही दिया जाएगा, 15 अंक नहीं दिया जाएगा। ठीक है, जैसे कि वो नेशनल प्लेयर भी है, एनसीसी सर्टिफिकेट भी है और एनएसएस भी है, तो भी उनको 10 अंक ही दिया जाएगा। यदि कोई सा एक सर्टिफिकेट है तो केवल 5 अंक बोनस अंक दिया जाएगा। तो ये बहुत अच्छी खबर है दोस्तों, क्योंकि जीडी के लिए बहुत ज़्यादा कमेंट्स भी आ रहे थे और किसी को उम्मीद नहीं थी कि इसका पोस्ट जो है अभी आचार संहिता लगने के पहले इतनी जल्दी आ जाएगी। ठीक है, क्योंकि सब लोग मायूस हो ही गए थे कि ये भर्ती जो है नहीं आएगी। अभी आचार संहिता लगने वाला है दोस्तों, तो उसके पहले जो है ये नोटिफिकेशन जारी किया जा रहा है। मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी, इसी प्रकार की जॉब अपडेट्स पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।